Hello everyone, welcome to GovtJobKaro। और आज की video में हम लोग बात करने जा रहे हैं Baba Farid University of Health Science के द्वारा निकाली गई 8 दिसंबर 2021 को एक नोटिफिकेशन के बारे में, जिसके बारे में हमने एक video भी बनाई थी जिसमें मैंने आपको पूरी डिटेल में समझाया है कि कौन-कौन सी पोस्ट निकाली गई है, क्या-क्या Eligibility Criteria आपको चाहिए होगा, किस तरीके से पूरा प्रोसीजर रहेगा, then और भी काफ़ी फर्दर मोर इन्फॉर्मेशन। सो आप हमारी वो लास्ट video को देख सकते हैं ऊपर दिए गए आई बटन के थ्रू। Then आप बात करते हैं आज की video में। सो मैं आज की video में आपको सिर्फ और सिर्फ इन पोस्ट के Eligibility Criteria के बारे में बताने जा रही हूँ, सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में भी आपको बताऊंगी, क्योंकि काफ़ी स्टूडेंट्स की ये क्वेरी आ रही थी और ये क्वेश्चन पूछा जा रहा था कि वो कंफ्यूज हो रहे हैं कि इनके लिए क्या Eligibility Criteria चाहिए, उनको समझ नहीं आ रहा है। सो, इसीलिए मैंने एक सेपरेट video बनाई है आपके लिए ये, ताकि आपको इस video के थ्रू पूरा Eligibility Criteria पता चल जाए। सो, सबसे पहले बात करते हैं जो इनके द्वारा असिस्टेंट प्रोफेसर रेडियोलॉजी के लिए दो वैकेंसी निकाली गई हैं उस बारे में। तो पहले मैं आपको ये बता दूं कि इनके जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो 24 दिसंबर 2021 तक ही ओपन रहेंगे। सो 24 दिसंबर 2021 से पहले पहले आप अप्लाई कर दें इस पोस्ट के लिए। अब Eligibility Criteria के बारे में बात करें तो आपकी जो एज लिमिट है वो 18 टू 40 इयर्स के बीच में होनी चाहिए। अगर आपकी एज लिमिट इसके बीच में नहीं है या फिर इससे ज़्यादा है तो आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई नहीं कर सकते हैं। और ये जो क्राइटेरिया है ये जनरल कैटेगरी के लिए है। बाकी जो रिजर्व कैटेगरी है उनके लिए जो रिलैक्सेशन है वो एज पर द गाइडलाइंस ही दी जाएगी, जो कि सेम रहती है। क्वालिफिकेशंस की बात करें जो कि सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर है, क्वालिफिकेशन में आपके पास MD, MS, MCH या फिर DM, इनमें से किसी भी पर्टिकुलर फील्ड में आपने स्टडी कंप्लीट की है तो आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब मैं आपको एक इंपॉर्टेंट चीज़ बताने जा रही हूँ, अगर आपने MS या फिर MD रेडियोलॉजी में किया है तो आप इस पोस्ट के लिए eligible माने जाएंगे। तो ये जो पर्टिकुलर फील्ड है इसकी स्टडी आपके पास होनी चाहिए, तभी आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। Then दूसरा इंपॉर्टेंट फैक्टर ये है कि जैसे कि आप सबको मालूम है कि पंजाब गवर्नमेंट जॉब के लिए अगर आप लोग अप्लाई कर रहे हैं तो आपके पास 10वीं या फिर 10वीं के बाद जो एडिशनल एग्जाम होता है पंजाबी का, उसका सर्टिफिकेट होना ज़रूरी है, क्योंकि इसमें रिक्वायरमेंट होती है कि आपको प्रॉपर पंजाबी की नॉलेज हो। सो, अगर आपको प्रॉपर पंजाबी की नॉलेज है तो आप इस पोस्ट के लिए eligible हैं। तो ये जो दो फैक्टर है ये आपको चाहिए होंगे असिस्टेंट प्रोफेसर रेडियोलॉजी की फील्ड के लिए।
अब उसके बाद हम नेक्स्ट पोस्ट की बात करते हैं जो कि इनके द्वारा निकाली गई थी। ये है ट्विटर डेमोस्ट्रेटर नर्सिंग पोस्ट के लिए। इसके लिए इनके द्वारा 32 वैकेंसी निकाली गई थी, जिसमें आपकी जो एज लिमिट है वो 18 टू 37 इयर्स के बीच में होनी चाहिए। ये जो एज लिमिट है बेसिकली जनरल कैटेगरी के लिए है, क्योंकि जो बाकी कैटेगरीज हैं उन्हें as per the guidelines relaxation दी जाती है जो कि सेम रहती है। ठीक है, अब क्वालिफिकेशंस की अगर हम लोग बात करें तो आपको ये चीज़ें जो है स्क्रीन पे भी दिख रही होंगी, समझ आ रहा होगा क्लियरली कि क्या-क्या क्वालिफिकेशन आपको चाहिए। क्वालिफिकेशन में आपकी कंप्लीट होनी चाहिए एम साइंस नर्सिंग। जी हाँ, अगर आप लोगों ने एम साइंस नर्सिंग से नहीं किए हैं तो आप इस पोस्ट के लिए बिल्कुल अप्लाई नहीं कर सकते और ना ही eligible माने जाएंगे। तो एम साइंस की डिग्री आपके पास होनी चाहिए। इसके अलावा डिजायरेबल क्वालिफिकेशन सेम कि आपको प्रॉपर पंजाबी की नॉलेज होनी चाहिए, इसका सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए कि आपने पंजाबी की हुई है। अगर आपने 10वीं में पंजाबी से किया है तो कोई डरने वाली बात नहीं, क्योंकि आपके पास ऑलरेडी एक प्रूफ पड़ा हुआ है। अगर आपने 10वीं में पंजाबी सब्जेक्ट से पार नहीं किया है तो एडिशनल एग्जाम होते हैं पंजाबी के हर एक छः महीने के बाद, इनके लिए भी आप अप्लाई कर सकते हैं और देन eligible होंगे आप इस पोस्ट के लिए। अब फर्दर मैं आपको ये बताना जा रही हूँ कि किस तरीके से ये जो नर्सिंग पोस्ट है इसके लिए आपकी प्रोसीजर बढ़ेगा। इसके लिए आपका रिटन टेस्ट लिया जाएगा जो कि 90 मार्क्स का होगा। इसमें आपके जो बेसिक क्वेश्चन होंगे मोस्टली एम साइंस नर्सिंग के रिलेटेड ही होंगे, जो कि आपने नर्सिंग फील्ड से किए हैं। बाकी जो लॉजिकल क्वेश्चन है वो जीके के रिलेटेड आएंगे मोस्टली। तो ये जो है वेटेज आपकी जो पर्टिकुलर क्वालिफिकेशन है, पर्टिकुलर नॉलेज है नर्सिंग की, उससे रिलेटेड ही आएंगे। देन जो 10 मार्क्स हैं वो आपको दिए जाएंगे इंटरव्यू के टाइम पे, और ये इंटरव्यू के टाइम पे जो आपका एक्सपीरियंस है उसके बेसिस पे आपको मार्क्स मिलेंगे। अगर आपके पास एक साल का एक्सपीरियंस है तो आपको एक साल का मार्क्स एक मिलेगा, दो साल का एक्सपीरियंस है तो दो मार्क्स मिलेंगे, तीन साल का एक्सपीरियंस है तो तीन मार्क्स मिलेंगे, और इसी तरीके से अगर आपके पास दस साल का एक्सपीरियंस है तो आपको दस मार्क्स प्रॉपरली दिए जाएंगे। तो ये क्राइटेरिया इस तरीके से डिस्ट्रीब्यूट किया गया है। सो, अब आपको समझ आ गया कि क्या-क्या Eligibility Criteria आपको चाहिए होगा इन दोनों पोस्ट के लिए। अगर अभी भी कोई क्वेरी है या फिर कोई भी क्वेश्चन आपको पूछना है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। इसके अलावा इस video को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ के साथ अगर आपने अभी तक हमारे channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हमारे channel के थ्रू आपको सबसे लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन दी जाती है। और अगर आपको लेटेस्ट से लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आपके फ़ोन पे चाहिए तो आप उसके लिए हमें ज्वाइन कर सकते हैं हमारे टेलीग्राम और व्हाट्सएप ग्रुप पे। डायरेक्टली कांटेक्ट भी कर सकते हैं आप लोग हमें हमारे व्हाट्सएप नंबर के थ्रू, जो कि आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। So thank you so much for watching this video and have a nice day.